हेलो गाइस, मैं हूं काजल और आप देख रहे हो kajal ki Pregnancy। कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी pregnancy भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड, जैसे कि मैंने आपको कल शॉर्ट video में बताया था कि जो परसों जो है Baby Boy हुआ है, तो मैं उनके symptoms आपको बताऊंगी, क्योंकि उन्होंने जो है मुझे अपने symptoms जो है वन मंथ पहले लिख करके दिए थे। तो उनको मैंने काफ़ी हद तक जो है अंदाजे में बताया था कि आपको जो है Baby Boy हो सकता है। तो उन्होंने जो है मुझे अपने symptoms जो बताए थे ना, वही मैं आपके साथ शेयर करूंगी। अगर आपको लगे कि मैं जो है ना मतलब कि झूठ बोल रही हूँ या फिर क्या बोल रही हूँ, तो उनका स्क्रीनशॉट भी जो है ना मैं इस video के बीच में लगा दूंगी, ताकि कई हद तक जो है आप भी अनुमान लगा सकते हो कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो Baby Boy है। इनके लक्षण और मेरे लक्षण फ्रेंड सेम थे बहुत ज़्यादा, तो इसलिए जो है मैं ये video आपके साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि जो पहली बार माँ बनती है उसके मन में बहुत सारे ऐसे ख्याल आते हैं कि मेरे गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो लड़का है या लड़की है। तो फ्रेंड्स, कोई भी माँ ना बच्चे में भेदभाव नहीं करती है, ना तो लड़की में करती है ना लड़के में करती है। जो भी भगवान देता है उसको वो अपने कलेजे से लगा के रखती है। बट एक थोड़ी सी जिज्ञासा ये होती है कि अगर किसी बहन की पहले बेटी होती है तो वो सेकंड प्रेगनेंट, प्रेगनेंट जब होती है, सेकंड टाइम जब वो pregnancy कंसीव करती है, तो वो ऐसा करता लगता है उसको कि मुझको जो है सेकंड बार Baby Boy हो जाए। और जब किसी के पास Baby Boy होता है तब वो जो महिला होती है वो सेकंड टाइम में ये सोचती है कि मेरे गर्भ में पल रहा शिशु जो है ना वो एक गर्ल हो। तो यही चीज़ जो है मन में रहता है और मैं आपको जो है उनके symptoms शेयर करती हूँ, ठीक है फ्रेंड। तो symptoms शेयर करने से पहले मैं आपसे एक गुजारिश ज़रूर करूँगी कि जिसने मेरा चैनल पहली बार देखा है तो subscribe करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन करना, ताकि आपको लेटेस्ट video मेरी मिलती रहे। और ऐसे ही अगर आपको video देखनी है तो प्लीज़ फ्रेंड subscribe ज़रूर किया करो। आप लोग video तो देख रहे हो मगर सब्सक्राइबर मेरे नहीं इंक्रीज़ हो रहे हो, subscribe मेरे नहीं बढ़ रहे हैं। तो आप मुझ पर कमेंट भी करते हो, मैसेज भी करते हो, videos भी देखते हो, बट आप जो है ना subscribe नहीं कर रहे हो। तो चलिए फ्रेंड, पहला इनका symptoms था जो मेरे पास मैसेज आया था उनको देखिए। मेरा नाइन्थ मंथ स्टार्ट हुआ है, तो उनका नाइन मंथ स्टार्ट हो गया था और उनकी जो है ना EDD डेट जो थी ना वो मतलब कि 16 जनवरी को दी थी, तो उनको जो है बेबी पहले ही हो गया है। तो देखिए इनका जो बच्चे का FHR था ना तो वो था 147। जैसे कि मैं भी आपको बताती हूँ, मेरे अल्ट्रासाउंड, अगर आप मेरे अल्ट्रासाउंड वाली videos देखोगे ना तो मैंने भी यही बताई है कि 140 से मेरे बच्चे की जो हार्ट बीट थी ना वो सारे ही सारे ही मतलब कि सारे अल्ट्रासाउंड में जो है ना अलग अलग आई थी। 140 से ऊपर ही आई थी, एक बार 140 कुछ आई थी या एक सौ तिरपन आई थी, 157 आई थी, तो ऐसी आई थी। 140 से नीचे गए भी नहीं थी। तो ऐसी ही जो है ना इनके जो भी, इनके Baby Boy हुआ है परसों, तो उनके भी देखिए एक सौ 40 से नीचे नहीं है 140 से ऊपर ही है। तो अगर आपके बच्चे की भी ऐसी हार्ट बीट आ रही है मतलब कि 140 से ऊपर आ रही है तो कई हद तक जो है आप अनुमान लगा सकते हो कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो Baby Boy है। इसके बाद उन्होंने लिखा है सेकंड पॉइंट के मैम मेरा प्लेसेंटा जो है ना एंटीरियर है। तो फ्रेंड्स देखिए, प्लेसेंटा आपका एंटीरियर है या पोस्टीरियर है? एंटीरियर मतलब होता है बच्चा जो है आपके गर्भ में जो है आगे की साइड होता है और पोस्टीरियर मतलब होता है गर्भ में बच्चा आपके पेट के पिछले हिस्से में होता है। तो एंटीरियर और पोस्टीरियर का मतलब ऐसे ये होता है, बट अधिकतर ये देखा गया है कि जिन महिलाओं का प्लेसेंटा जो है एंटीरियर था तो उनको जो है Baby Boy कंसीव हुआ है। ये मैंने कई हद तक जो है देखा है और हम लोग जो है ना, जो हमारे घर के बड़े बुज़ुर्ग होते हैं और जो हमारे घर की ओल्ड वाइफ्स होती है वो भी ये बताया करती है। उनके उसके बाद है फ्रेंड्स, अगर आपके भी ऐसा ही प्लेसेंटा है, एंटीरियर है, तो कई हद तक आप अनुमान लगा सकते हो, ठीक है। थर्ड जो पॉइंट है, उन्होंने ऐसा लिखा है कि खाने में मीठा पसंद है जिसकी वजह से वेट गेन हो गया है बहुत। डॉक्टर ने शुगर के लिए मुझको बिल्कुल ही मना कर दिया। तो देखिए फ्रेंड्स, आपका भी अगर आपको भी मीठा खाने का मन हो रहा है, जैसे कि मैंने आपको बताया था पहले जो वीडियो डाली है कि मुझको भी सब लोग बोलते हैं ना कि चटपटा खाने का मन होता है तो Baby Boy होता है, बट देखिए इनके और मेरे symptoms कितने मिलते हैं। मुझे भी पहले तो चटपटा खाने का मन करता था, मगर लास्ट तिमाही में जो है ना मुझे जब सातवां आठवां नौवां महीने लगता है तब मुझे जो है ना मीठे की क्रेविंग होने लग गई थी, जिसके वजह से जो है ना मुझको भी बॉर्डर लाइन पे था शुगर, मतलब आया नहीं था ना मेरी दवाई स्टार्ट हुई थी, मगर डॉक्टर ने मुझको भी मना किया था कि आपको जो है मीठी चीज़ बिल्कुल भी नहीं खानी है। और वो मीठी चीज़ क्यों आई थी मेरे अंदर, शुगर क्यों आया था, क्योंकि जिस टाइम मैंने कंसीव किया था बारह मई को, मई जून जुलाई जो होते हैं गर्मी के दिन होते हैं, तो मैं जो है ना अपने डाइट में ग्लूकोन डी बहुत ज़्यादा इंक्लूड करती थी, बहुत ज़्यादा ग्लूकोन डी पीती रहती थी, जिसके कारण जो है मुझे बॉर्डर लाइन पर शुगर भी आ गया था। बट वो pregnancy में आ जाता है क्योंकि हार्मोन्स जो है अप डाउन होते रहते हैं, तो इसलिए जो है ये चीज़ होता है। इसके बाद है उन्होंने जो symptoms लिखा है नेक्स्ट कि मेरे बेबी ने फिफ्थ मंथ में मूवमेंट स्टार्ट किया था। जैसे कि मैं आपको बताती हूँ कि Baby Boy की जो मूवमेंट होती है वो चौथे महीने के बाद ही स्टार्ट होती है, या पाँचवें महीने में या फिर साढ़े पाँचवें महीने में। तो इनकी भी देखिए पाँचवें महीने में जो है मूवमेंट स्टार्ट हुई थी और उनको जो है Baby Boy हुआ है। जैसे कि मैं भी आपको अपना बताती हूँ कि मेरे बेबी की मूवमेंट जो है मुझे पाँच या साढ़े पाँच महीने में जो मूवमेंट स्टार्ट हुई थी, तो माना जाता है। और बहुत सारी मुझे गर्भवती महिला जो होती है हमारे घर की, जिन्होंने pregnancy कंसीव करके बच्चा कर लिया होता है, तो उनको थोड़ा सा एक्सपीरियंस हो जाता है, तो वो भी मुझसे पूछते रहते थे कि बच्चे ने किक की है या नहीं की है, बच्चे ने मूवमेंट की है या नहीं की है। तो मुझको जो मेरी मूवमेंट थी वो पाँच साढ़े पाँच महीने में ही हुई थी। तो आप भी ये कई हद तक जो है अपने अंदाजे लगा सकते हो जो मैं आपको बता रही हूँ। उसके बाद है फ्रेंड्स के मूवमेंट जो है ना बहुत ज़्यादा थी। जैसे कि मैं भी आपको बताती हूँ, जब मेरे घर में Baby Boy था तो मुझे भी मेरे बच्चे की हलचल बहुत ज़्यादा महसूस होती थी। लगता ही नहीं था कि वो कभी सोया भी है, कभी इधर से उधर, कभी इधर से उधर। तो वो इसलिए होता है फ्रेंड, देखिए मूवमेंट ज़्यादा हमें इसलिए महसूस होती है क्योंकि हमने जो है ना अपनी pregnancy में लिक्विड चीज़ों का इंटेक जो है वो अच्छा रखा हुआ है, जिससे कि बच्चे को जो, बच्चे की पानी की थैली होती है उसके अंदर बच्चे को जो है ना घूमने की बहुत अच्छे से जगह मिलती है। वो बच्चे के लिए एक स्विमिंग पूल का काम करता है, इसलिए जो है बच्चा इधर से उधर घूमता रहता है। इसके बाद है फ्रेंड्स देखिए उन्होंने नेक्स्ट जो पॉइंट लिखा है वो है नीचे में दर्द रहता है थोड़ा और बच्चा तो पूरे पेट में ही मेरा घूमता है, अभी तो मुझे समझ नहीं आता कौन से साइड में है। तो फ्रेंड देखिए जब पेट में हमारे पानी की कमी नहीं होती है ना तो हमारा बच्चा जो है पूरे पेट में ही घूमता है। जैसे कि मैंने भी आपको कई बार बता रखा है, कभी मेरा बच्चा लेफ्ट हैंड साइड घूमता था, कभी राइट हैंड साइड घूमता था, कभी ऊपर की साइड कभी नीचे की साइड। मगर इनका अगर हम पॉइंट पकड़े तो वो ये है कि नीचे के हिस्से मतलब कि पेल्विक एरिया में अगर आपको दर्द रहता है तो गर्भवती महिला को कई हद तक जो है अनुमान लगा लेना चाहिए कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो Baby Boy है। तो फ्रेंड्स इसलिए जो है मैंने ये video आपके साथ शेयर की है और मैं आपको जो है स्क्रीनशॉट भी लगा करके दिखा दूंगी जो उनसे मेरी बातें हुई थी एक महीने पहले ही। और एक महीने पहले ही जो है ना मैंने उनको बत, ब, बोला था कि शायद से आपको Baby Boy हो सकता है, क्योंकि देखिए कंफर्म तो कोई भी नहीं बोल सकता और इसके ऊपर जो है ना कानूनन अपराध भी है अगर किसी का हम लिंक बताते हैं। बट देखिए जो घर की ओल्ड वाइफ्स होती है ना, जो हमारी pregnancy को देख के और हमारे हार्मोन जो बदलाव होते हैं pregnancy के दौरान, जो अप डाउन होते हैं ना, उसी से जो है हमें अंदाज़ा लग जाता है कि जो हमारे बड़े बुज़ुर्ग बोल रहे हैं वो क्या बोल रहे हैं। जैसे कि अभी आपने pregnancy कंसीव कर रखी होगी तो आपको भी देख के बहुत सारे जनों ने ऐसे बोला होगा कि गर्भ में लड़की है या फिर लड़का है। तो वही symptoms हैं मेरे Baby Boy के जो मैं सबको बताती हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स मुझे पता है बहुत ज़्यादा क्रेविंग होती है ये जानने की, बहुत ज़्यादा एक इच्छा होती है, बहुत ज़्यादा मन होता है कि हमारे गर्भ में पल क्या रहा है। बस वो इसलिए होती है क्योंकि हमको करनी होती है शॉपिंग नाइन मंथ के टाइम पे, तो हम किस चीज़ की शॉपिंग करें किसकी ना करें, तो इसीलिए जो है हम लोग ये सर्च करते हैं। और फ्रेंड देखिए कई हद तक जो है ना जो बड़े बुज़ुर्गों के जो उनके बताए हुए नुस्खे होते हैं ना, जो सटीक लक्षण होते हैं ना, वो कई कई भाई बहुत सारी महिलाओं के 99% तो सच हो जाते हैं, मगर थोड़ी सी ऐसी महिलाएं होती हैं जिनके अंदर सटीक नहीं होते हैं। तो फ्रेंड देखिए ये जो मैंने आपको लक्षण बताए ना, अगर आपके अंदर इनमें से कोई भी एक भी लक्षण मिलता है तो कई हद तक आप अनुमान लगा सकते हो। और आफ्टर डिलीवरी आपके जब Baby Boy होगा या गर्ल होगी, आप मुझे मैसेज करके ज़रूर बताना ताकि मैं अपने और सब्सक्राइबरों को आपका साथ जो भी आपके साथ हुआ है वो चीज़ शेयर कर सकूँ और वो एक अपने दिमाग में अंदाज़ा लगा सके कि ये Baby Boy के सिम्टम्स होते हैं और बेबी गर्ल के सिम्टम्स होते हैं। तो फ्रेंड देखिए, और एक बात बताना चाहती हूँ मैं, मेरे पास जो है ना एक मैसेज आया था कल कि आप जो है ना बेबी गर्ल के सिम्टम्स नहीं बताते हो। तो आपके अंदर इतना दिमाग होना चाहिए कि जो मैं Baby Boy के symptoms बता रही हूँ तो उसका अपोजिट तो बेबी गर्ल के सिम्टम हो सकते हैं ना। अब Baby Boy मैंने कंसीव किया था तो Baby Boy के लक्षण ही बताऊंगी ना, मैं बेबी गर्ल के कैसे बता सकती हूँ। अगर आपके अंदर इतना दिमाग होना चाहिए कि जो मैं Baby Boy के symptoms बता रही हूँ उसके अपोजिट जो होगा वो बेबी गर्ल के होंगे। जैसे कि अभी मैंने बताया कि बच्चे की मूवमेंट जो है पाँचवें महीने में या साढ़े पाँच महीने में हो रही है तो Baby Boy का symptoms है। अगर वहीं पे आप लगा लो कि अगर तीसरे या दूसरे महीने में आपको मूवमेंट सुनाई दे गई है तो वो बेबी गर्ल का हो सकता है। तो इतना आपको दिमाग लगाना चाहिए मैसेज करने से पहले। तो I hope आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। जब तक अपना और अपने बच्चे का ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए, सेफ रहिए, इंजॉय कीजिए अपनी pregnancy को। और फ्रेंड एक और बात बोलना चाहती हूँ आपसे, बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि जो मेरा सेकेंड चैनल है ना बेबी केयर, उसका नाम है kajal ki kitchen blog, तो उसको जाकर भी subscribe कर दीजिए। मुझे ना बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर की, अभी सौ सब्सक्राइबर की ज़रूरत है, प्लीज़ उसको भी subscribe करना चैनल को। Thank you so much.